नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। देखिए प्यारे साथियों, आज अपन बात करेंगे राजस्थान GK के टॉप 35 क्वेश्चन जो राजस्थान की कृषि से संबंधित होंगे। राजस्थान की कृषि के जो अति महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण और बार-बार आपको एग्जाम में रिपीटेड होते हैं, वो क्वेश्चन आज अपन पढ़ेंगे दोस्तों। ये क्वेश्चन मोस्टली रहेंगे और सुपर फास्ट रहेंगे, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है और दोस्तों यहाँ पे आपको बताना है, लास्ट में अपना स्कोर शेयर करना है कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं, क्योंकि स्कोर शेयर करना और स्कोर देखना भी बहुत जरूरी है कि आपने कितना कुछ गेन किया है। राज्य में इसबगोल का उत्पादन लगभग कितना है? दोस्तों बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है और राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ए ऑप्शन, चालीस प्रतिशत जो है, चालीस प्रतिशत जो है राज्य में इसबगोल का इतना उत्पादन है। चलिए ये क्वेश्चन आपका राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बेर व खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित है? क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, बेर व खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित है? बाड़मेर में, बीकानेर में, जोधपुर में, जयपुर में। बहुत आसान प्रश्न है। अगर हम बात करें बेर व खजूर अनुसंधान की बात करें तो बीकानेर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो बी ऑप्शन सही आंसर होगा, ये भी आपका सही होगा बीकानेर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्न में से राजस्थान के किन जिलों में सर्वाधिक गेहूं पैदा होता है? सबसे आसान क्वेश्चन है ये, और यहाँ पर आपका उदयपुर ये नहीं होगा और जयपुर वाला भी नहीं होगा, गंगानगर और हनुमानगढ़ हो जाएगा। दोस्तों गंगानगर में होने के कारण गंगानगर को राजस्थान का अन्नागार भी कहा जाता है, अन्न का भंडार भी कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुपर फास्ट होगी ये क्लास, ठीक है, तो आपको बिल्कुल पढ़ना है साथ ही साथ। माही सुगंधा किसकी सर्वोत्तम उत्पादन वाली किस्म है? माही और सुगंधा जो है ना, ये किसकी किस्म है जो सर्वोत्तम है? और चना होगा, चावल होगा, बिल्कुल चावल हो जाएगा राइट आंसर। क्या हो जाएगा? चावल हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देता हूं आपको कि देखिएगा, केंद्रीय कृषि फर्म सूरतगढ़ अगस्त उन्नीस सौ छप्पन में किस देश के सहायता से स्थापित किया गया? बहुत बार ये क्वेश्चन बता चुका हूं आपको, राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा रूस दोस्तों, ठीक है। क्या हो जाएगा? रूस हो जाएगा। कृषि फर्म जो सूरतगढ़ में है। और दोस्तों एक और जो है जैतसर में, वो कनाडा की सहायता से हुआ। किसकी सहायता से? कनाडा की सहायता। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, और यहाँ पर आपका रूस हो जाएगा सही answer, C option. Next question है दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है? चेती जो है ये दमस्क, चेती कह सकते हो और दमस्क कह सकते हो, गुलाब की खेती राज्य के किस क्षेत्र में की जाती है? गिलुंड में, खमनोर में, खारा में, खुशू खेड़ा में। दोस्तों बहुत आसान प्रश्न है और खमनोर में जो है ये खेती की जाती है। खमनोर, खमनोर जो कहाँ पर है? ये आपका खमनोर राजसमंद में पड़ता है। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन नंबर सात में ये पूछा जा रहा है कि उपलब्ध क्षेत्र के प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक व्यर्थ पठारी क्षेत्र किस जिले के अंतर्गत आता है? तो देखिएगा जैसलमेर होगा, गंगानगर होगा, राजसमंद होगा या बांसवाड़ा होगा। इसका आपका राइट आंसर राजसमंद हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ा आपने।
उपलब्ध क्षेत्र के प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक व्यर्थ पठारी क्षेत्र किस जिले के अंतर्गत आता है? तो आपका राइट आंसर जो है राजसमंद हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, काजरी का एक क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र राज्य के बाहर कहाँ स्थापित है? दोस्तों देखिएगा, काजरी का एक क्षेत्रीय अनुसंधान जो केंद्र है वो राजस्थान के बाहर स्थापित किया गया, वो कहाँ पर स्थापित किया गया? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन भुज। और ये भुज जो जिला है ये कहाँ पर है? ये जो है गुजरात में स्थित। दोस्तों काजरी जो है राजस्थान में कहाँ पर है? राजस्थान में जोधपुर में स्थित है काजरी। ओके दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। नंबर नौ में क्या पूछा जा रहा है, ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, ध्यानपूर्वक पढ़िए पढ़िएगा। नंबर नौ क्वेश्चन की जलवायुवीय दशाओं एवं कृषिगत उत्पादनों के आधार पर राजस्थान को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों क्या पूछा है कि जलवायु दशाओं एवं कृषिगत उत्पादनों के आधार पर राजस्थान को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभक्त किया गया? दस भागों में बांटा गया है, दस भागों में बांटा गया। ये कई बार अपन ने इसके बारे में बात भी की है। नंबर दस क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर ये नए क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। राज्य में सर्वाधिक अदरक उत्पादित जो जिला है वो कौन सा जिला है? तो ऐसे में अगर आपको प्रश्न कर लिया जाता है तो बांसवाड़ा नहीं बल्कि आप डूंगरपुर को लॉक करेंगे। राज्य में सर्वाधिक अदरक अदरक जो होती है वो कहाँ पर होती है? डूंगरपुर में होती है। ओके प्यारे दोस्त, अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है कि कुंभलगढ़ निम्न में से कुंभलगढ़ निम्न में से किस फसल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो सीताफल, चुकंदर, शहतूत या फिर अनार। कुंभलगढ़ जो है ना ये किसके लिए, किस फसल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो सीताफल हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? सीताफल हो जाएगा। मोस्टली क्वेश्चन है ये भी आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं नंबर बारह। बारह नंबर में पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर जो है भरतपुर में कब स्थापित किया गया? दोस्तों सरसों अनुसंधान है जो भरतपुर में सभी को बताए, और ये कहाँ पर? ये सेवर है, सेवर में, और सेवर जो भरतपुर हो गया है। दोस्तों कब स्थापित किया गया ऐसा अगर आपसे प्रश्न किया जाता है तो 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया, ठीक है। तो 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नंबर तेरह क्वेश्चन में पूछा ये जा रहा है जायद हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर तो देखिए दोस्तों ये है कि वह तिलहनी फसल जो रबी, खरीफ और जायद तीनों फसलों में प्राप्त की जा सकती है, जिसका नाम है, क्या पूछा जा रहा है कि वह तिलहनी फसल है, तिलहनी फसल है जो रबी में भी काम आती है और खरीफ में भी और जायद तीनों के रूप में ये फसल प्राप्त की जा सकती है। तो इसका राइट आंसर आपका होगा सूरजमुखी। दोस्त क्या हो जाएगा? सूरजमुखी हो जाएगा। दोस्तों कृषि के मोस्टली क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। और नंबर चौदह है कि राजस्थान में कृषि विकास के सर्वाधिक बाधक तत्व क्या है? कृषि विकास के सबसे बाधक जो तत्व है ना, कृषि शिक्षा की कमी नहीं, विद्युत की अपर्याप्तता नहीं, जल संसाधनों की अपर्याप्तता। ऐसे अगर हमारे लिए प्रश्न बनते हैं तो हम जो वहाँ पर कंफ्यूज जरूर हो जाएंगे। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अफीम के उत्पादन में कौन सा जिला अग्रणी है? अफीम उत्पादन में सबको पता है ये जो जिला है डूंगरपुर नहीं है और राजसमंद भी नहीं है, चित्तौड़गढ़ हो जाएगा सी ऑप्शन। यहाँ पर सर्वाधिक अफीम होता है दोस्तों, ठीक है। तो इसके बारे में ये इंपॉर्टेंट जानकारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, नंबर सोलह में क्या पूछा जा रहा है कि रबी की फसल को जान राजस्थान में रा-, स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? रबी की फसल को स्थानीय भाषा में राजस्थान के अंतर्गत क्या कहा जाता है? तो हम यहाँ पर लॉक करेंगे उनालू फसल कहा जाता है, कहते हैं ना उनालू, ठीक है। उनालू फसल किसको कहा जाता है? रबी की फसल को उनालू फसल कहा जाता है। मोस्ट क्वेश्चन है दोस्त। अगला क्वेश्चन देखेंगे। नंबर सत्रह क्वेश्चन है कि खस का उत्पादन करने वाले जो प्रमुख जिले हैं वो कौन से हैं? खस जो है दोस्तों, खस क्या है? फसल है, और इसका उत्पादन करने वाले सबसे प्रमुख जो जिले हैं ना, सबसे प्रमुख तो है आपका टोंक, उसके बाद आता है सवाई माधोपुर और भरतपुर। ये जो है सटीक सटीक जो जिले हैं ये है खस उत्पादन के लिए सबसे प्रमुख जिले हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और ये प्रश्न बड़ा प्रश्न है, थोड़ा सा ध्यानपूर्वक पढ़िएगा फिर वापस नहीं पढ़ेंगे कि जैसलमेर और बाड़मेर जिलों में वर्षा काल में बड़े बड़े गड्ढे बनाकर, क्या पूछा जा रहा है कि जैसलमेर और बाड़मेर जिलों में वर्षा काल में बड़े बड़े गड्ढे बनाकर पानी एकत्र कर लिया जाता है और पानी सूखने के बाद बीज बो दिए जाते हैं। ओके साहब, इस प्रकार की की जाने वाली खेती को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा प्रश्न कई बार एग्जाम में बना हुआ है। तो हम यहाँ पर लॉक करेंगे खड़ीन कृषि को। किसको कर लेंगे? खड़ीन कृषि को कर लेंगे। सी ऑप्शन आपका ये नया क्वेश्चन है, ध्यान रखें दोस्तों। उन्नीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि राजस्थान में सोजत मेहंदी के लिए विख्यात है। कोई यहाँ पर है जो सभी को पता है सोजत जो है मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है, सोजत जो है आपका पाली है। किसके अलावा राज्य में किस स्थान की मेहंदी अच्छी किस्म लाल सुर्ख के लिए प्रसिद्ध है? गिलुंड होगा, भीनमाल होगा, बिलाड़ा होगा, जैतारण होगा। मोस्टली क्वेश्चन है गिलुंड हो जाएगा और ये गिलुंड जो है ना, ये गिलुंड आपका राजसमंद में पड़ता है दोस्त, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस, और ये प्रश्न थोड़ा सा बड़ा जरूर हो सकता है, ध्यानपूर्वक समझेंगे। जिस प्रकार राज्य में झालावाड़ संतरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, उसी प्रकार लाल मिर्च के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? सवाई माधोपुर, जोधपुर, नागौर या गिलुंड राजसमंद। मोस्टली क्वेश्चन है, हम यहाँ पर लॉक कर देंगे मथानिया को दोस्तों। क्या करेंगे? मथानिया को। मथानिया जो है ये कहाँ पर पड़ता है? ये जोधपुर में पड़ता है और दोस्तों ये लाल मिर्च के लिए प्रसिद्ध है। ओके दोस्त, आगे बढ़ते हैं नंबर इक्कीस क्वेश्चन। नंबर इक्कीस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना में पंजीकरण की शुरुआत कब की गई? मोस्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना में पंजीकरण की जो शुरुआत की गई वो नौ अगस्त को की गई, नौ अगस्त को की गई दोस्तों। और नौ अगस्त कौन सा हो जाएगा? दो हज़ार उन्नीस वाला हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपका बनने की पूरी पूरी संभावना है और ये क्वेश्चन जो दोस्तों करंट का क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस, जल्दी बताइएगा आंसर नंबर 22 का। राज्य के कुल कृषि क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत खरीफ के मौसम में बोया जाता है? मोस्टली क्वेश्चन दोस्तों, और राइट आंसर राज्य के कुल कृषि क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत केवल खरीफ के मौसम में बोया जाता है? तो 65% जो है खरीफ की फसल होती है यहाँ पर, और उसके बाद रबी की फसल। दोस्तों खरीफ फसल कितनी होती है? 65% होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा संस्थान जो है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR द्वारा स्थापित नहीं है? ICAR द्वारा स्थापित न होने वाला जो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? तो हम लॉक करेंगे राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान। कौन सा नहीं है? राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान जो है ये इसके द्वारा स्थापित नहीं है। बाकी जैसे राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान सेवा भरतपुर है ना, ये ICR द्वारा स्थापित है और ये केवल जो है ये नहीं है। ओके, अब अगला क्वेश्चन है नंबर 24 में ये पूछा जा रहा है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे, मैं जो बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट, बहुत कहीं जगह से बहुत मुश्किल से यहाँ पर ये बने क्वेश्चन है। राज्य में उद्यानिकी विकास को बढ़ावा देने हेतु उत्तम गुणवत्ता के पौधों के उत्पादन और आपूर्ति हेतु राजहंस की स्थापना कब की गई? प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ा आपने कि राजस्थान में जो उद्यानिकी विकास को बढ़ावा देने हेतु उत्तम गुणवत्ता के पौधों के उत्पादन और आपूर्ति हेतु राजहंस की स्थापना की गई, और उसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 2004-5 में की गई दोस्तों, 4-5 में, ठीक है। तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है कि मूंगफली का वास्तविक नाम क्या है दोस्त? मूंगफली का वास्तविक नाम दोस्तों हेपोग्राफ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हेपोग्राफ। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। मूंगफली का वास्तविक नाम दोस्तों अगर नहीं पता तो यहां से लॉक कर लेना। अगला क्वेश्चन है कि भूरी क्रांति किससे संबंधित है? देखिए दोस्तों प्रश्न आपसे ये पूछा जा रहा है भूरी क्रांति जो है किससे संबंधित है? दुग्ध से नहीं है दोस्तों, खाद्य पदार्थ प्रसंस्करण से है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और सरसों नहीं होगा और झींगा मछली भी नहीं होगा, तो बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत राजस्थान को केंद्रीय सहायता के रूप में भारत सरकार के प्रतिशत योगदान को बताइएगा। ये राष्ट्रीय कृषि विकास योजना जो है ना, इसके अंतर्गत राजस्थान को केंद्र सरकार की क्या सहायता, कितनी सहायता मिली, मतलब कितने प्रतिशत, तो हम लॉक करेंगे 60% जो है सहायता मिली। ए ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर 28, हारी भावरी कृषि का रूप किन जनजाति में प्रचलित है? ये क्वेश्चन तो सभी बताएंगे, मोस्टली क्वेश्चन है हारी भावरी कृषि का रूप किस जनजाति में प्रचलित है, तो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, गरासिया जनजाति में प्रचलित है। कौन सी जनजाति में? गरासिया जनजाति में प्रचलित है। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन है नंबर 29, और 29 में क्या पूछा जा रहा है कि राज्य की निजी क्षेत्र की पहली कृषि मंडी की स्थापना कहाँ की गई? सबको जानकारी इसके बारे में, बहुत बार अपन ने पढ़ा है इसको, ठीक है। तो कैथून जो कि हो जाएगा आपका राइट आंसर, कैथून जो कहाँ पर है? ये कोटा में है दोस्तों, कहाँ पर है? कोटा में है।
राज्य की पहली निजी क्षेत्र की पहली कृषि मंडी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दे देता हूं और लास्ट क्वेश्चन रहेगा ये आपका। देखिएगा, राज्य के किसानों एवं व्यापारी को फल एवं सब्जी के वैश्विक व्यापार में सक्षम बनाने हेतु टर्मिनल मार्केट कहाँ स्थापित किया गया? क्वेश्चन को आपने ध्यानपूर्वक पढ़ा होगा, मोस्टली क्वेश्चन है दोस्त कि राज्य के किसानों एवं व्यापारियों को फल एवं सब्जी के वैश्विक व्यापार में सक्षम बनाने हेतु टर्मिनल मार्केट कहाँ स्थापित किया गया? तो मुहाना में स्थापित किया गया दोस्त। कहाँ पर? मुहाना, और ये मुहाना आपका जयपुर में स्थित है। दोस्तों इन 30 में से आपके कितने प्रश्न सही हुए बाहर आके कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, बाहर आके बताइएगा, यहाँ पर लाइव में नहीं बताना है। उम्मीद करता हूँ आपके 30 में से जो है 20 क्वेश्चन तो सही हुए ही होंगे। अगर 20 सही हो रहे हैं तो बिल्कुल अच्छी बात है, अगर इससे भी कम हो रहे हैं तो हमारे साथ बने रहिएगा। हमारे एक टॉपिक को इस प्रकार से क्लियर करेंगे, ऐसे क्लियर करेंगे कि आपका कोई भी क्वेश्चन जो है पीछे नहीं रहेगा एग्जाम, किसी भी एग्जाम की आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो। चलिए दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, प्रेम पूर्वक शुक्रिया, धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल प्रेस दबाकर शेयर वगैरह जरूर करिएगा। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।